गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो जैसा कि हमने पिछले लेक्चर में Chemical properties को हम लोग देख रहे थे और Chemical properties में हमने मेटल की रिएक्टिविटी ऑक्सीजन के साथ देखी थी और उसमें कई सारे मेटल का हमने जिक्र भी किया था, जिसमें से हमने जाना था कि उसका जो ऑक्साइड बनता है बेसिक ऑक्साइड बनता है मेटल का, और साथ ही साथ कुछ वैसे भी थे एल्यूमिनियम और जिंक के साथ जो कि एम्फोटेरिक ऑक्साइड का फॉर्मेशन कर रही थी। तो उसी को आगे बढ़ाते हुए हम आगे बढ़ते हैं और दूसरा जो अपना पॉइंट है, दूसरा जो अपना प्रॉपर्टीज है मेटल का, वो हम देख रहे हैं कि reaction of metal with water. ठीक है, वाटर के साथ यदि रिएक्शन होगा तो क्या होगा। तो कहता है कि जब भी हम लोग मेटल, मेटल का रिएक्शन हम लोग वाटर के साथ करेंगे, वाटर के साथ करेंगे तो फॉर्म्ड करता है मेटल हाइड्रोक्साइड। क्या फॉर्म्ड करेगा? मेटल हाइड्रोक्साइड। ठीक है, यानी एक तरह से बेस हो गया मेटल हाइड्रोक्साइड। और साथ ही साथ यदि हम बात करें तो हाइड्रोजन गैस, यस, H2 बाहर निकलता है, ये बोल रहा है। ठीक है, H2 बाहर निकलता है। इसी चीज को किया हुआ है, ये ऐसा पॉइंट में भी किया हुआ है कि जब हम लोग मेटल को रिएक्ट करते हैं वाटर के साथ, और वो वाटर कोल्ड वाटर हो या फिर हॉट वाटर हो, then the product formed are metal hydroxide, metal hydroxide and hydrogen gas, and hydrogen gas. Equation में कैसे लिखा हुआ है, तो ये है आपका मेटल प्लस वाटर और क्या बन गया है यहाँ पे, मेटल हाइड्रोक्साइड प्लस हाइड्रोजन। ठीक है, दूसरी चीज यदि हम बात करें कि मेटल को जब हम रिएक्ट करेंगे steam, then the product formed are metal oxide and hydrogen gas. यहाँ स्टीम का यूज हुआ, स्टीम का, ठीक है, ध्यान में रखेंगे यहाँ स्टीम का। और जब स्टीम का इस्तेमाल होगा तो मेटल जो है वो मेटल ऑक्साइड बनाएगा, ठीक, और हाइड्रोजन गैस। तो उसको भी इक्वेशन में लिखा हुआ है यहाँ पे क्या, मेटल प्लस स्टीम क्या बना है, मेटल ऑक्साइड और प्लस हाइड्रोजन। जैसे अब कुछ एग्जांपल्स के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं। ये है पोटेशियम, क्या है ये, पोटेशियम। पहला जो एग्जांपल हम ले रहे हैं किसके साथ ले रहे हैं, पोटेशियम के साथ। तो पोटेशियम रिएक्ट करता है violently with cold water to form potassium hydroxide and hydrogen gas. हम लोग पढ़े थे कि पोटेशियम जो होता है ना वो काफी रिएक्टिव होता है, काफी रिएक्टिव होता है, ऑक्सीजन के साथ भी तुरंत रिएक्ट कर जाता है। कल ही पिछले क्लास में ही पढ़े थे हम लोग। तो जिसके कारण इसको केरोसिन ऑयल के अंदर में स्टोर करके रखा जाता है। तो ये इतना ज्यादा रिएक्टिव होता है ना कि वाटर के साथ बहुत तेजी से, कोल्ड वाटर के साथ भी, इवन हॉट वाटर की भी जरूरत नहीं है, ठंडे पानी के साथ भी ये बहुत ही तेजी के साथ रिएक्ट करता है और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मेशन करता है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मेशन करता है एंड हाइड्रोजन गैस का फॉर्मेशन करता है। पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ हाइड्रोजन गैस का फॉर्मेशन करता है। ये रहा इसका रिएक्शन। टू के इसको बैलेंस करने के लिए हम यहाँ पे लिखे हैं केमिकल इक्वेशन को, प्लस वाटर लिक्विड, ये क्या बन जाएगा two K O H that is aqueous potassium hydroxide और हाइड्रोजन गैस और प्लस हीट। काफी अमाउंट में इसे हीट निकलता है, जी हाँ, हीट काफी अमाउंट में इसमें निकलता है, इसीलिए यहाँ पे भी सब वायलेंटली का इस्तेमाल किया हुआ है, देखेंगे आप। तो आगे बढ़ते हैं और दूसरा एक हम मेटल लेते हैं that is called sodium. Sodium और पोटेशियम का ही हम बात किए थे जो कि काफी रिएक्टिव होता है, इसलिए यहाँ पे हीट काफी अमाउंट में बाहर निकल रहा था। दूसरा यदि हम बात करें that is called sodium. Sodium भी बहुत तेजी के साथ रिएक्ट करता है कोल्ड वाटर के साथ और क्या फॉर्म करता है, sodium hydroxide and hydrogen gas. किस चीज का फॉर्मेशन करता है, sodium hydroxide and hydrogen gas. इस प्रकार से ये है आपका। तो इसका यदि हम केमिकल इक्वेशन की तरफ थोड़ा सा आगे जाएं तो केमिकल इक्वेशन इसका क्या हो जाता है, two N A plus H two O, ठीक है, और साथ ही साथ क्या हो जाएगा एन ए ओ एच और एच टू, और इसमें भी बहुत ज़्यादा अमाउंट में क्या बाहर निकलता है, हीट, क्योंकि बहुत ज़्यादा ये रिएक्टिव होता है सोडियम और कौन, पोटेशियम। यदि हम बात करें कैल्शियम का, तीसरा यदि हम मेटल बात करते हैं कैल्शियम का, तो कैल्शियम भी रिएक्ट करता है कोल्ड वाटर के साथ और फॉर्म करता है calcium hydroxide and hydrogen gas, और क्या करता है, हाइड्रोजन गैस। लेकिन ये उतना वायलेंटली रिएक्ट नहीं करता है कोल्ड वाटर के साथ जितना रिएक्ट करता है पोटेशियम और सोडियम। ध्यान में रखेंगे, जितना रिएक्ट करता है पोटेशियम एंड सोडियम उतना ज्यादा ये वायलेंटली रिएक्ट नहीं करेगा। और ये रहा इसका इक्वेशन, कैल्शियम वाटर और साथ ही साथ सी ओ एच का whole twice calcium hydroxide base है, और साथ ही साथ क्या लेंगे हम लोग, हाइड्रोजन गैस। यदि हम चौथा पॉइंट के बारे में यदि बात करें, यानी चौथा मेटल के बारे में बात करें जो एग्जांपल के तौर पे हम ले रहे हैं, that is called magnesium metal, ठीक है, मैग्नीशियम। तो मैग्नीशियम जो है वो रिएक्ट नहीं करता है कोल्ड वाटर के साथ। याद होगा इसकी जब हम लोग एयर के साथ भी जब हम लोग इसका रिएक्शन करवा रहे थे तो बहुत ज़्यादा अपने को ये करना पड़ रहा था, ठीक है, उसको बर्न करना पड़ा था, तब जाकर के अपने को मेटल मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मेशन हुआ था वहां पे। तो यहाँ पे जो है कि मेटल को जो है वो हम लोग कोल्ड वाटर के साथ वो रिएक्ट नहीं कर रहा था, करता है, और मैग्नीशियम जो है वो रिएक्ट विथ हॉट वाटर, यानी कोल्ड वाटर के साथ ये रिएक्ट नहीं किया, इसकी रिएक्टिविटी उतना तेज नहीं है जितना कि हम लोग इसके साथ देखते हैं, कोल्ड वाटर के साथ हम लोग देखते हैं। हालाँकि इसका हम लोग पहले भी पढ़े थे कि क्या कि ये आसानी से रिएक्ट नहीं किया था, इसको हीट करना पड़ा था, बर्न करना पड़ा था, तब जा करके वो मैग्नीशियम ऑक्साइड में बदला था, फिर वाटर के साथ करने पे वो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड दे दिया था, वो पिछले क्लास में हमने देखा था, जो कि बेसिक इन नेचर शो कर रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे भी जो हम लोग बात कर रहे हैं, यहाँ पे भी ये कोल्ड वाटर के साथ ना होकर के हॉट वाटर के साथ हुआ और फॉर्म क्या करेगा, magnesium hydroxide and hydrogen gas. ये रहा इसका इक्वेशन, मैग्नीशियम, ठीक है, सॉलिड प्लस वाटर और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और साथ ही साथ क्या बनेगा, हाइड्रोजन गैस। उसी सिलसिले को और आगे बढ़ाते हुए यदि हम थोड़ा सा और देखें इसमें क्या, तो कहता है कि magnesium react very rapidly with steam, ठीक है, स्टीम के साथ काफी तेजी के साथ रिएक्ट करता है और magnesium oxide and hydrogen gas का फॉर्मेशन करता है। स्टीम के साथ magnesium oxide and hydrogen gas का फॉर्मेशन करेगा। तो ये रहा यहाँ पे इक्वेशन, Mg सॉलिड वाटर, ये गैसियस फॉर्म में है, इसलिए क्या लिखा हुआ है, स्टीम, स्टीम भाप जो रहता है काफी गर्म रहता है, तो ये बनता है MgO, मैग्नीशियम ऑक्साइड, और साथ ही साथ क्या बनेगा, हाइड्रोजन गैस। अब कुछ metals जैसे कि एल्युमिनियम, जिंक एंड आयरन जो कि रिएक्ट नहीं करते हैं, या तो कोल्ड वाटर हो और या फिर हॉट वाटर हो, ठीक है, they react with steam to form a metal. वो स्टीम के साथ रिएक्ट करता है और स्टीम के साथ रिएक्ट करके क्या बनाएगा, स्टीम के साथ रिएक्ट करके बनाता है ऑक्साइड एंड हाइड्रोजन गैस, यानी कि जो भी मेटल रहेगा उसका ऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस। जैसे कि देखते हैं फटाफट कुछ एग्जांपल, एल्युमिनियम, तो एल्युमिनियम क्या करेगा, एल्युमिनियम वाटर के साथ रिएक्ट कर रहा है, यानी स्टीम, ये क्या है, स्टीम, ठीक है, और क्या बना रहा है, एल्युमिनियम ऑक्साइड और साथ ही साथ क्या बना रहा है, हाइड्रोजन। दूसरे तरफ देखें जिंक, जिंक भी क्या कर रहा है, स्टीम के साथ रिएक्ट कर रहा है और क्या बना रहा है, जिंक ऑक्साइड और साथ ही साथ हाइड्रोजन, ठीक है। यदि और हम देखें तो रेड हॉट आयरन, ठीक है, रेड हॉट आयरन ये इसको बोला जाता है एकदम गर्म, ठीक है, रेड हॉट आयरन, इसको यदि रिएक्ट करते हैं स्टीम के साथ, ठीक है, तो वही आयरन का ये क्या दिया हुआ है, ये ऑक्सीडेशन स्टेट फेरस फेरिक बताए थे, इसको कहा जाता है।
Oxide and hydrogen gas मिलता है। इक्वेशन यहाँ पे है क्या, three F E iron plus four H two O, ये स्टीम हम लिए हुए हैं, और क्या मिला है, iron oxide F E three O four और साथ ही साथ हाइड्रोजन गैस। तो ये कुछ वैसे एग्जाम्पल जो स्टीम के साथ रिएक्ट करके ऑक्साइड का फॉर्मेशन करते हैं और हाइड्रोजन गैस का, लेकिन किसी भी कंडीशन में हॉट वाटर और कोल्ड वाटर के साथ ये रिएक्ट नहीं कर रहे हैं, ध्यान में रखेंगे हम, ये स्टीम के साथ इसका रिएक्शन है। थोड़ा सा और यदि हम आगे बढ़े यहाँ पे, तो यहाँ पे reaction of metal with dilute acid के साथ है। तीसरा पॉइंट हम पढ़ने जा रहे हैं। अभी हम लोग किसके साथ देख रहे थे, reaction of metal with water. अब तीसरा जो हम लोग रिएक्टिविटी देखने जा रहे हैं, यानी तीसरा जो पॉइंट Chemical properties जो देखने जा रहे हैं, that, that is called reaction of metals with dilute acid. Concentrated acid भी होता है, डाइल्यूट एसिड भी होता है। डाइल्यूट एसिड में क्या होता है, एसिड कम और एक तरह से वाटर का कॉन्सेंट्रेशन बहुत ज़्यादा रहता है, एसिड का कॉन्सेंट्रेशन बहुत कम रहता है, ठीक है। यानी तकरीबन फाइव परसेंट टू टेन परसेंट मान करके यदि हम चले तो वो एसिड रहता है और बाकी उसमें वाटर मिलाया हुआ रहता है, that is called aqueous form एक तरह से उसका रहता है, इसलिए उसको हम लोग डाइल्यूट एसिड भी कहते हैं। और वो कॉन्सेंट्रेटेड एसिड से बहुत, अ, कम ज़्यादा एक तरह से कहें कि, अ, पावरफुल होता है, ठीक है, ऐसे हम उसको समझ सकते हैं। तो कहता है कि metals usually displace hydrogen from dilute acid. Dilute acid, acid जो होता है वो H प्लस देने वाला है। एसिड किसको कहते हैं, जो H प्लस देगा उसको हम लोग क्या कहते हैं, एसिड कहते हैं। तो जाहिर सी बात है कि एसिड में H प्लस होंगे तभी तो वो दे रहा है। तो कहता है कि मेटल का जब भी रिएक्शन हम लोग डाइल्यूट एसिड के साथ करवाएँगे तो जो डाइल्यूट एसिड में हाइड्रोजन रहेगा उसको वो डिस्प्लेस कर देगा। आ, आ रहा बात समझ में? जैसे कि एग्जांपल मेटल और ये डाइल्यूट एसिड है तो बन जाएगा मेटल सॉल्ट। क्या बनेगा, मेटल सॉल्ट, और साथ ही साथ क्या बनेगा, हाइड्रोजन। क्या बनेगा, मेटल सॉल्ट एंड हाइड्रोजन। देखिए ये कैसे हो रहा है, यानी कि जो हाइड्रोजन प्रेजेंट था किसमें, जो हाइड्रोजन प्रेजेंट था आपका एसिड में, डाइल्यूट एसिड में, उसको बाहर निकाल करके फेंक दिया। कौन, मेटल। और मेटल किसमें कन्वर्ट हो जाता है, सॉल्ट में। जैसे कि देखते हैं यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स, आपको क्लियर होंगे कि क्या एग्जांपल्स हैं। जैसे कि मेटल का रिएक्शन हुआ किसके साथ, डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ, तो क्या देता है, मेटल क्लोराइड, और साथ ही साथ क्या देगा, हाइड्रोजन गैस। कैसे, तो ये है सोडियम, तो सोडियम काफी वायलेंटली रिएक्ट करता है, ठीक है, किसके साथ, ये तो खुद रिएक्टिव है सोडियम मेटल, हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ, डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ टू फॉर्म सोडियम क्लोराइड और साथ ही साथ क्या, हाइड्रोजन गैस। देखेंगे ये सोडियम है मेटल, साथ ही साथ इसमें HCl हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो कि एक्वस है, कहने का मतलब डाइल्यूट है, और ये NaCl सोडियम क्लोराइड और साथ ही साथ ये क्या हो जा रहा है आपका? हाइड्रोजन गैस जो बाहर रिमूव हो रहा है। और इस रिएक्शन को इसमें this reaction show that sodium metal is very reactive, यानी डाइल्यूट फॉर्म लेने के बाद भी एसिड का अभी हम बताएँ कि जो कॉन्सेंट्रेटेड रहता है वो काफी ज्यादा पावरफुल रहता है। यदि यदि हम बात करें डाइल्यूट एसिड तो वो कपड़े पे भी कहीं गिर गया या फिर कुछ भी तो वो बहुत ज्यादा हार्म नहीं पहुंचाएगा, लेकिन यदि कॉन्सेंट्रेटेड गिरा तो वो पूरा जल ही जाएगा। आ रहा बात समझ में? चाहे वो कपड़ा हो, पेपर हो, चाहे कुछ भी हो, वो वो पूरा जला देगा उसको, ठीक है, पूरा जला के खत्म कर देगा। लेकिन यदि हम बात करें इवन कई सारे मेटल जो रहते हैं वो मिनरल एसिड जैसे कि एच सी एल हो गया, H two S O four हो गया, तो उसमें वो कई सारे मेटल्स तो उसमें डिजॉल्व हो जाते हैं। आ रहा बात समझ में? मेटल सोचिए, कई सारे मेटल जो कि सॉलिड इतना मजबूत रहता है वो उसमें डिजॉल्व हो जाते हैं। लेकिन डाइल्यूट एसिड का बात करें तो डाइल्यूट एसिड हम क्या बोले, यदि कपड़ा पे भी गिरता है तो बहुत ज्यादा नुकसान नहीं पहुँचाने वाला है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हमको ये समझ में आया कि सोडियम जो है वो इतना ज्यादा रिएक्टिव है कि डाइल्यूट एसिड के साथ भी रिएक्ट करके और हाइड्रोजन गैस को क्या कर दे रहा है, रिप्लेस कर दे रहा है, यानी बहुत ज्यादा रिएक्टिव होता है। मैग्नीशियम की बात करें तो मैग्नीशियम भी रिएक्ट करता है quite rapidly with dilute acid और फॉर्म क्या करता है, मैग्नीशियम क्लोराइड। किसका फॉर्मेशन करेगा, मैग्नीशियम क्लोराइड और हाइड्रोजन गैस का। तो वही मेटल क्लोराइड या फिर ये क्या हो गया, सोडियम क्लोराइड जो यहाँ बना था वो क्या है, सॉल्ट ही तो है, जो कहा गया था मेटल सॉल्ट, तो सॉल्ट ही तो है। जो मैग्नीशियम क्लोराइड बना ये भी क्या है, मैग्नीशियम का सॉल्ट है, ठीक है। तो ये Mg plus two H C L aqueous यानी डाइल्यूट फॉर्म में है और M G C L two और एच टू। अब हम बात करते हैं एल्युमिनियम का, ठीक है, किसका बात करते हैं, एल्युमिनियम का। एल्युमिनियम मेटल जो होता है सबसे पहले ये रिएक्ट करता है स्लोली डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ, ठीक है। सबसे पहले ये क्या करता है, एल्युमिनियम मेटल स्लोली रिएक्ट करेगा डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ। क्यों ऐसा क्यों होता है, तो ध्यान में रखेंगे, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है। क्यों स्लो, तो याद कीजिए हम पिछले क्लास में ही बताए थे कि एल्युमिनियम जो होता है वो थोड़ा कम ही रिएक्टिव होता है, क्योंकि जब आप मार्केट से खरीद करके लाते हैं तो देखते थोड़ा चमकदार रहता है, मार्केट से खरीद कर लाते हैं तो एकदम नया चमकदार रहता है, लेकिन कुछ समय बाद उसका चमक खत्म होते जाता है और वो पुराना दिखने में लगता है। तो उसका कारण, उसका जो रीजन है उसी के कारण एल्युमिनियम जो है थोड़ा सा रिएक्टिविटी उसका स्लो हो जाता है as compare to other metals. अब क्या रीजन है भाई कि वो ऐसा हो जाता है, तो हम बताए थे कि उसके ऊपर जो है एयर के कांटेक्ट में आने के कारण उसके ऊपर जो है एक फिल्म, एक परत, एक लेयर जम जाता है, जिसके कारण रिएक्टिविटी जो है वो थोड़ी स्लो हो जाती है।
अच्छा देखिए क्या है आगे, क्या बोलता है, तो वही चीज है, कहता है कि स्लोली रिएक्ट कर रहा है डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड से। क्यों? तो भाई क्या प्रेजेंस रहता है, tough protective layer of aluminium oxide. Yes, एक एल्युमिनियम ऑक्साइड का परत जो है वो उसके ऊपर जमा हो जाता है उसके सरफेस पर, जिसके कारण वो आसानी से रिएक्ट नहीं हो पाता है। But thin outer oxide layer gets dissolve in acid. लेकिन ये, कहने का मतलब है कि बहुत ज्यादा मोटा परत तो नहीं, हल्का परत रहता है, जिसके कारण वो उसका जो लेयर रहता है वो एसिड में डिसॉल्व हो जाता है। Then fresh aluminium metal is exposed with reacts exposed which reacts rapidly with dilute hydrochloric acid. यानी वही कि एल्युमिनियम के ऊपर एक पतला सा परत रहता है और जब हम लोग रिएक्शन करवाते हैं डाइल्यूट एसिड के साथ तो वो पतला सा परत जो है वो हट जाता है, डिसॉल्व हो जाता है और उसके बाद एल्युमिनियम जो है बड़ी आसानी के साथ रिएक्शन आगे प्रोसीड फर्दर कर पाता है। तो वही लिखता है एल्युमिनियम मेटल रिएक्ट्स फिर रैपिडली करेगा डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ to form aluminium chloride and hydrogen gas. वही एकदम एल्युमिनियम फ्रेश रहे, उस पे उसको उसके ऊपर कोई भी वो परत ना रहे तो फिर वो रिएक्शन अच्छे से करेगा, ठीक है। लेकिन यदि कुछ दिन पुराना है, उसके ऊपर यदि एक फिल्म जमा हो गया है ऑक्साइड का, एल्युमिनियम ऑक्साइड का, तब उसको थोड़ा सा टाइम लगेगा एज कंपेयर टू फ्रेश वाला जो रहेगा उसके। तो ये रहा आपका उसका इक्वेशन टू एल सॉलिड में सिक्स एच सी एल एक्वस और साथ ही साथ एल्युमिनियम क्लोराइड एक्वस में, और ये हाइड्रोजन गैस जो बाहर निकल रहा है। आ रहा बात समझ में? जिंक की बात करें, जिंक की, ठीक है, जिंक की, तो जिंक रिएक्ट करता है भाई डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ और वो फॉर्मेशन करता है जिंक क्लोराइड का और हाइड्रोजन गैस का। But the reaction is less rapid than that of aluminium. लेकिन जो एल्युमिनियम के साथ रिएक्शन हुआ उससे थोड़ा सा इसका एक तरह से कहें तो रेट क्या होगा, कम होगा, क्योंकि क्या बोल रहा है कि less rapid than that of aluminium. तो बनता तो है हाइड्रोजन गैस, लेकिन थोड़ी सी इसकी रिएक्टिविटी क्या हो जाएगी, कम। अब ये कम क्यों होता है, ज्यादा क्यों होता है, वो मेटल के नेचर पर डिपेंड करता है कि उसका नेचर कैसा है। या फिर जब हम पीरियोडिक टेबल में हम बात करें तो हम बात किए भी थे कि जो अल्कली metals होते हैं वो काफी ज्यादा रिएक्टिव होते हैं। एक तरह से रिएक्टिविटी ऑफ metals पर भी ये सारी चीजें डिपेंड करेगी। तो अल्कली metals बहुत ज्यादा रिएक्टिव होते हैं क्योंकि उसके आउटर मोस्ट सेल में ओनली प्रेजेंट वन इलेक्ट्रॉन, तो एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होता है तो वो एक इलेक्ट्रॉन फटाक से किसी को दे देना चाहता है और अपने आप को स्टेबल यानी कि नोबल गैस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को अचीव कर लेना चाहता है, जिसके कारण ऐसा ये चीज होता है।
लेकिन जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएँगे, हैवी metals होते जाएँगे, उनकी रिएक्टिविटी थोड़ी कम होते जाएगी, या फिर और भी कुछ रीजंस होते हैं। लेकिन यहाँ दसवीं में केवल टेंथ में हम लोग जो है वो केवल मेटल की रिएक्टिविटी और थोड़ा बहुत इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से हम लोग बात करते हैं। तो आगे हम बताएँगे भी कि कौन मेटल जो है सबसे ज़्यादा रिएक्टिव है, कम है, कम है, कम है, और लेस रिएक्टिविटी किसकी होती है, जो कि एकदम लेस होता है। और यदि हम बात करें तो मिनरल एसिड एच सी एल या H two S O four में भी उसमें डालने से उसको कोई असर नहीं पड़ता है। तो आइए आगे बढ़ते हैं। आयरन, नेक्स्ट जो हमारा मेटल है आयरन, और आयरन को यदि हम रिएक्ट करवाते हैं स्लोली, ठीक है, आयरन को यदि हम रिएक्ट करवाते हैं स्लोली, वैसे रिएक्ट क्या करवाएँगे स्लोली, वो रिएक्ट खुद करेगा स्लोली, ठीक है। आयरन रिएक्ट करता है slowly cold dilute hydrochloric acid के साथ, और क्या देता है आयरन टू क्लोराइड, यानी यहाँ पे आयरन का जो ऑक्सीडेशन स्टेट रहेगा वो टू रहेगा। आयरन टू और थ्री दोनों में प्रेजेंट रहता है, फेरस और फेरिक। तो आपको ध्यान में रखना है कि यहाँ पे जो बनेगा वो उसका ऑक्सीडेशन स्टेट क्या रहेगा, two and hydrogen gas, and hydrogen gas, ठीक है। तो ये रहा iron solid HCl gas aqueous dilute, और क्या बनता है आयरन क्लोराइड FeCl2। तो जाहिर सी बात है एक क्लोरीन का क्या होता है माइनस वन, एक क्लोरीन में कितने इलेक्ट्रॉन्स, सिंपल यदि आम भाषा में बात करें हम तो क्लोरीन के लिए आउटर में कितने कम होते हैं, माइनस एक ही, क्योंकि सेवन होता है तो एक कम, तो दो क्लोरीन के लिए माइनस वन इंटू टू बराबर माइनस टू। तो जाहिर सी बात है कि दोनों बैलेंस है तो Fe क्या कर रहा होगा प्लस टू, ठीक है, Fe क्या कर रहा होगा प्लस टू, आसान है। यदि हम बात करें कॉपर का तो कॉपर रिएक्ट नहीं करता है डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ और डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड के साथ एट ऑल, यानी कि जाहिर सी बात है कि कॉपर काफी लेस रिएक्टिव होगा, इसी के कारण जो है वो रिएक्ट नहीं कर पा रहा है किससे, हाइड्रोजन के साथ। हम अभी से ही माहौल बना रहे हैं आपके लिए रिएक्टिविटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, ताकि हम आगे बात कर सकें, ठीक है। तो this shows that copper is even less reaction, less reactive than iron, ठीक है, लेस रिएक्टिव देन आयरन, ठीक। तो ये रहा कॉपर HCl और ये नो रिएक्शन, यहाँ कोई रिएक्शन नहीं होता है क्योंकि ये काफी रिएक्टिविटी इसकी कम होती है। आ रहा बात समझ में क्या बोल रहे हैं हम। उसके बाद यदि हम बात करें rate of formation of hydrogen gas, तो रेट ऑफ फॉर्मेशन यानी हाइड्रोजन गैस तो सब में बन रहा है, लेकिन हाइड्रोजन गैस किसमें जल्दी बनेगा वो डिपेंड करता है मेटल की रिएक्टिविटी पे, क्योंकि HCl तो हम सब में वो चीज तो कॉमन है, तो HCl पे तो डिपेंड नहीं करेगा, डिपेंड किस पे पड़ेगा, मेटल कैसा है। तो जितना ज्यादा रिएक्टिव मेटल रहेगा उतना ही तेजी से वो रिएक्शन प्रोसीड करेगा और उतना ही तेजी से हाइड्रोजन गैस का निर्माण होगा, फॉर्मेशन होगा। तो रेट किसमें सबसे ज्यादा होगा हाइड्रोजन बबल बनने का? यस, मैग्नीशियम में, देन उसके बाद एल्युमिनियम में, देन उसके बाद जिंक में, देन उसके बाद आयरन में, और कॉपर तो करता ही नहीं। तो ये एक तरह से ऑर्डर है जिसमें हाइड्रोजन गैस का फॉर्मेशन होता है। और एक बात, सिल्वर और गोल्ड, सिल्वर और गोल्ड इंपॉर्टेंट है। Metals also do not react with dilute acid, यानी ये भी डाइल्यूट एसिड के साथ रिएक्शन नहीं करता है, यानी कि बहुत लेस रिएक्टिव हो जाएगा सिल्वर एंड गोल्ड। यस, आगे यदि इस चीज को हम बढ़ाते हुए आगे बढ़ते हैं तो हम देखेंगे यहाँ पे कि द metals like, कुछ मेटल्स जो होते हैं जैसे कि कॉपर हो गया, सिल्वर हो गया, जो काफी लेस रिएक्टिव होते हैं हाइड्रोजन से, ठीक है, जो काफी लेस रिएक्टिव होते हैं हाइड्रोजन से, वो हाइड्रोजन को रिप्लेस नहीं कर पाएँगे फ्रॉम डाइल्यूट एसिड। बात को समझना है यहाँ पे, आप इंपॉर्टेंट बात आ रहा है कि रिएक्टिविटी है जैसे कॉपर की, सिल्वर की, मैग्नीशियम की, सोडियम की, हाइड्रोजन की, तो जो हाइड्रोजन से कम रिएक्टिव है, जो हाइड्रोजन से भी कम रिएक्टिव है, वो हाइड्रोजन को कभी रिप्लेस नहीं कर पाएगा। आ रहा बात समझ में? जो भी जिससे ज्यादा रिएक्टिव है, मतलब जो ज्यादा रिएक्टिव है वो कम रिएक्टिव को रिप्लेस कर सकता है, लेकिन कम रिएक्टिव वाले ज्यादा रिएक्टिव वाले को रिप्लेस नहीं करेंगे। ठीक उसी प्रकार से कहता है कि कॉपर और सिल्वर जो होता है वो बहुत वो ए, कम रिएक्टिव होता है हाइड्रोजन से, जिसके कारण हाइड्रोजन को वो रिप्लेस नहीं कर पाता है डाइल्यूट एसिड से। क्यों? क्योंकि ये do not give outer electron required for the reduction of hydrogen ions present in acid. हाँ, ये एक बहुत महत्वपूर्ण, काफी इंपॉर्टेंट ये आपके लिए रीजन आया कि क्यों नहीं रिएक्ट कर पाता है। रिएक्टिविटी, रिएक्टिविटी की तो हम बात कर रहे हैं, तो इसलिए नहीं रिएक्ट कर पाता है क्योंकि अपना जो आउटर इलेक्ट्रॉन्स होता है, आउटर इलेक्ट्रॉन्स जो मेटल में हैं, जैसे कि कॉपर में हो गया, सिल्वर में हो गया, वो हाइड्रोजन को, हाइड्रोजन के रिडक्शन के लिए वो उसको प्रोवाइड नहीं करवा पाता है। यानी कि रिक्वायर्ड, यहाँ पे लिखा है ना, give, do not give outer electrons required for the reduction of hydrogen ions present in acid. तो हाइड्रोजन एसिड में रहता है तो एच सी एल, तो उसको रिड्यूस करने के लिए जो इलेक्ट्रॉन्स की आवश्यकता है वो इलेक्ट्रॉन्स प्रोवाइड नहीं करवा पाता है कौन? कॉपर और सिल्वर, जिसके कारण उसके साथ रिएक्टिविटी उसकी नहीं हो पाती है, उसको डिस्प्लेस नहीं कर पाता है।
तो कुछ रिएक्शंस है जिसमें डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, देखेंगे Na H2SO4 सारे रिएक्शंस को एक साथ लिखे हुए हैं, ठीक है। सोडियम का सल्फ्यूरिक एसिड के साथ, वहां हम HCl के साथ देख रहे थे, यहाँ सल्फ्यूरिक एसिड के साथ भी देख लेते हैं। क्या बन जाएगा, सोडियम सल्फेट और हाइड्रोजन गैस। यहाँ मैग्नीशियम के साथ होगा तो magnesium sulphate hydrogen gas, aluminium के साथ होगा aluminium sulphate hydrogen gas. Clear है, बात समझ में आ रहा है आपको किस तरीके से हो रहा है। यही यदि हम थोड़ा और आगे बढ़ते हैं तो जिंक क्लोराइड का रिएक्शन होगा तो जिंक सल्फेट और हाइड्रोजन गैस। आयरन के साथ होगा सल्फ्यूरिक एसिड के साथ तो आयरन सल्फेट और साथ ही साथ हाइड्रोजन। कॉपर के साथ होगा तो यहाँ पे कोई रिएक्शन नहीं होगा, यानी कि कॉपर क्या है, less reactive than hydrogen. Copper is less reactive than hydrogen, that's why it do not displace from the mineral acid. ठीक है, अब जैसे कि कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है यहाँ पे, काफी थोड़ा लंबा लिखा हुआ है, लेकिन कुछ बातें हैं जो कि आपको जाननी जरूरी है, तो तो बतानी ही पड़ेगी क्या चीज है। कहता है कि हम लोग अभी डिस्कस करते हैं, ठीक है। मेटल का भी हमने रिएक्शन को क्या किया, डिस्कस किया विथ डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड के साथ। अब हम लोग करेंगे, ठीक है, किसके साथ करने जा रहे हैं, डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड के साथ। अभी तक हम लोग केवल दो मिनरल एसिड को लिए उठाएं, कौन सा, एक तो था आपका सल्फ्यूरिक एसिड और दूसरा था आपका यस, ठीक है, HCl hydrochloric acid. लेकिन अब हम किसके साथ बात कर रहे हैं, नाइट्रिक एसिड के साथ। इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसका नेचर अलग हो जाता है थोड़ा सा। क्यों? क्योंकि जब मेटल का रिएक्ट होता है ना, रिएक्शन होता है डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड के साथ, then hydrogen gas not evolve, तब हाइड्रोजन गैस इवॉल्व नहीं होता है। अभी हम देखें कि जो मिनरल एसिड था उसके साथ यदि हम मेटल का रिएक्शन करवा रहे हैं तो क्या फॉर्म हो रहा है, हाइड्रोजन गैस हो रहा है। लेकिन नाइट्रिक एसिड के साथ ऐसा नहीं होता है। ऐसा क्यों, क्या रीजन है भाई कि नाइट्रिक एसिड के साथ नहीं होता है? कुछ तो रीजन होगा, रीजन है। रीजन के लिए यहाँ पे हम लिखा हुआ है कि this can be explained as follow. Nitric acid जो होता है वो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के तौर पे भी काम करता है, यानी कि ऑक्सीडाइज करने का काम करता है, ठीक है। हाइड्रोजन देख रहे थे रिड्यूस हो रहा था तो किसमें कन्वर्ट हो जा रहा था, H2 से डिस्प्लेस हो जा रहा था। उसको इलेक्ट्रॉन प्रोवाइड करने को, इलेक्ट्रॉन प्रोवाइड करने के लिए मेटल जो है वो इलेक्ट्रॉन दे रहे थे। लेकिन यहाँ पे जो नाइट्रिक एसिड है ना, नाइट्रिक एसिड वो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के तौर पे काम करता है, ऑक्सीडाइज करने का काम करता है। तो as soon as hydrogen gas is formed in the reaction between a metal and dilute nitric acid, the nitric acid oxidizes this hydrogen gas to water. बात समझ में आया? यही मेन मुख्य रीजन है कि जब रिएक्शन होता है तो हाइड्रोजन गैस तो मिलता है, लेकिन हाइड्रोजन गैस जैसे ही मिलता है तो नाइट्रिक एसिड जो बचा हुआ रहता है कंटेनर में वो एक्ट करने लगता है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह पे, ठीक है, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के तौर तरह काम करने लगता है और वो हाइड्रोजन को, हाइड्रोजन को क्या कर देता है, यानी कि यहाँ पे देखेंगे क्या करेगा, हाइड्रोजन को ऑक्सीडाइज कर देगा किसमें, वाटर में। बात समझ में आया, चेंज कर देगा। तो इसीलिए इस रिएक्शन में मेटल के साथ जब हम लोग रिएक्शन होगा डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड का, तो हाइड्रोजन नहीं मिलता है, हाइड्रोजन गैस इवॉल्व नहीं होगा। When nitric acid oxidize hydrogen to water then nitric acid, अच्छा नाइट्रिक एसिड यदि वाटर को ऑक्सीडाइज कर रहा है ना तो इटसेल्फ वो रिड्यूस होगा। जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है वो दूसरे को ऑक्सीडाइज करता है, लेकिन खुद क्या होगा, रिड्यूस, दूसरे को।